हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने garden में व्यस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, garden में तो आ, काम जो है डेली का तो है ही, वो तो आप सब करते ही हैं, क्योंकि झाड़ू लगाना, पानी देना और पीले पत्ते निकालना, ये काम तो रोज़ाना का हमारा रहता ही है। एक आध घंटा तो हम अपने garden को रोज़ाना देखते ही हैं। लेकिन उसके अलावा भी फ्रेंड्स कुछ काम ऐसे होते हैं जिसमें हमें समय ज़्यादा देना होता है और उस काम को हमें करना होता है। तो मैंने फ्रेंड्स आपको दिखाया ये अपना सामने का एरिया, तो इस एरिया को आप देख सकते हैं क्योंकि मार्च और अप्रैल में मैंने इन सभी को फर्टिलाइज़र दिया था, खाद दिया था। और उसके बाद फ्रेंड्स ये जो है पूरी जैसे बरसात गई है तो बरसात में पूरा जंगल बन गया है सामने, पूरे पेड़ बड़े बड़े हो गए हैं और फूल भी अच्छे आ रहे हैं फ्रेंड्स। लेकिन ये जब भरा भरा सा एरिया हो रहा है और कुछ प्लांट छोटे हैं और कुछ प्लांट इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं तो उनको थोड़ा सा मेंटेन करना ज़रूरी होता है। और इस समय फ्रेंड्स सितंबर और अक्टूबर के महीने में इन्हें खाद भी देना ज़रूरी होता है। तो मैंने आज जो है इधर का सामने के एरिया के जितने भी मेरे गमले हैं इन सबको उतार के पहले नीचे रखूँगी और उसके बाद फ्रेंड्स जो एक्स्ट्रा इसमें टहनियाँ निकल रही हैं या ज़्यादा बड़े जो पेड़ हो रहे हैं उनकी कटिंग करेंगे, कुछ को पीली पत्ती निकालेंगे, कुछ को बांधेंगे और कुछ में खाद देंगे, इनकी गुड़ाई करेंगे। तो आज बहुत सारा काम हमें करना है, तो मैं कौन कौन सा काम करूँगी वही काम आप सबको दिखाऊँगी। तो यहाँ देख सकते हैं ये जो मैं दो प्लांट आपको दिखा रही हूँ, तो ये जब मैं छोटे से नर्सरी से लाई थी तो दोनों के दोनों ये एक साथ ही थे, तो मैंने इनको अलग अलग नहीं किया था और एक ही साथ रहने दिया था। और आज ये बड़े हो गए तब भी वो एक साथ ही हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये कैन लिली का प्लांट है और उसके पत्ते जो जिनमें फूल नहीं आ रहे थे, फूल आके ख़त्म हो गए तो उनको मैंने निकाल दिया है। और इसमें भी आप देख सकते हैं सूखी पत्तियां जो नीचे हैं, तो ये पत्तियां सारी निकाल करके हमें गमले बिल्कुल साफ़ करने हैं। आज देखिए जो भी पत्तियां सूख रही थी थोड़ी बहुत आगे से, वो भी मैंने सब कैंची से काट दी हैं और गमले से सारा का सारा सूखा हुआ जो इसमें कबाड़ था सब निकाल दिया है। तो इस तरीके से पहले तो मुझे सारे गमले अपने प्लांट अपने साफ़ करने हैं पूरे गमले, और उसमें से जो भी जो है कटिंग करनी है वो कटिंग करूँगी, या जो भी प्लांट को बांधना है उसे बांधूंगी। तो देख सकते हैं आप, पहले मैं इस काम को ही कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने जो है जिन पौधों की कटिंग की है उनकी कर दी है। और अब आपको मैं दिखाऊंगी, देखिए सामने का एरिया, ये सारा गमले मैंने उतार के नीचे रख लिए हैं अपने और काम मेरा चल रहा है। तो आप देखिए ये गोरी चोरी का प्लांट है फ्रेंड्स, और ये काफ़ी बड़ा हो गया है और ये ऊपर की रो में रखा हुआ था और ये नीचे तक फैल रहा था। फूल भी इस पर बहुत सारे आए हुए हैं, देखिए फूल कितने सारे आए हुए हैं, लेकिन ये आगे की तरफ झुक रहा है। देखिए फ्रेंड्स, तो जब ये आगे की तरफ झुक रहा था तो जो आगे वाले प्लांट थे तो उनकी ग्रोथ नहीं हो रही थी क्योंकि इसने उनको कवर कर लिया था। तो इसको मैं क्या करूँगी फ्रेंड्स, इसकी कुछ जिन पे फूल आ गए थे जिन ब्रांचों पे, उनको उनकी मैं कटिंग करूँगी। उससे क्या होगा, नई नई ब्रांचें निकल के आ जाएंगी। और इसको एक डंडी लगा करके सीधा इसको बांध दूंगी ताकि जो है ये ये देखिए इस पर गुड़हल पर भी कितने अच्छे फूल आ रहे हैं और ग्रोथ भी इसकी बहुत ज़्यादा हो गई है। तो इसकी ग्रोथ भी फ्रेंड्स जो जा जिन पे फूल आ गए हैं, कलियां नहीं हैं, उसको हम नीचे नीचे से काट के बिल्कुल एकदम साफ़ कर लेंगे। और जो हमारी कलियां आई हुई हैं तो उनको मैं नहीं काटूंगी क्योंकि फूल अब खिल रहे हैं तो फूल तो खिले हुए अच्छे लगते हैं। तो फूलों के लिए ही तो हम प्लांट लगाते हैं। और ये देखिए, ये वाइट कलर का गुड़हल है तो इसको भी नीचे नीचे की पत्तियाँ जो एक्स्ट्रा होती हैं वो सब निकाल देंगे, नीचे की ब्रांचें निकाल देंगे और ऊपर का इसको रखेंगे बिल्कुल बढ़िया। तो देखिए, पहले यहाँ से देखिए धीरे धीरे करके सभी प्लांट नीचे आ गए। अब देखिए, आप गुड़हल की मैंने नीचे से कटिंग कर दी है और ऊपर जहाँ पर फूल है, कलियाँ हैं, उनको मैंने नहीं काटा है। और इस प्लांट को बाँध के एक जगह देखिए किस तरीके से कर दिया ताकि ये अच्छा भी लगे और सुंदर भी लगे और उसके ऊपर फूल भी आते रहेंगे। और ये देखिए गोरी चोरी का जो प्लांट था, इसके बीच में मैंने स्टिक लगा दी है और इसको मैंने इस तरीके से बाँध दिया है। तो इसकी डंडी जो है सीधी की सीधी ऊपर को हो जाएँगी। और जो एक्स्ट्रा ब्रांच थी जिन पे फूल नहीं आ रहे थे, उनकी मैंने कटिंग कर दी है ताकि उनमें से और ब्रांचें निकलेंगी और बहुत सारे फूल इसके ऊपर आ जाएँगे। क्योंकि अभी इसका फूलों का सीज़न है तो इसके ऊपर फूल बहुत सारे आ रहे हैं और आगे आते रहेंगे। तो इसको फ्रेंड्स काटना नहीं था, अगर इसको मैं पूरे को काट देती तो इसमें फिर फूल कहाँ से आएँगे, तो इसीलिए मैंने इसको इस तरीके से जो है कर दिया है ताकि इसमें फूल भी आते रहें और ये जो है सीधा भी रहे, दूसरे प्लांट को इसकी वजह से कोई प्रॉब्लम ना हो। तो उसके बाद फ्रेंड्स हमने क्या किया है, ये तो पहले कटिंग का काम मेरा ख़त्म हो गया। तो देखिए ये है खाद कौन सा, वर्मी कंपोस्ट। तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि मैं अपने बगीचे में जो खाद देती हूँ वो मेरा वर्मी कंपोस्ट खाद होता है और खाद मेरा बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है। तो इसीलिए आप जो है जब भी ये वाला खाद लाएँ तो अच्छी क्वालिटी का लाएँ, क्योंकि जिस खाद में मिट्टी मिली हुई रहती है, रेत मिला हुआ रहता है, वो खाद अच्छा नहीं होता। तो ये बहुत ही बढ़िया खाद है और इसके अंदर फ्रेंड्स केचुए भी आते हैं। तो देखिए मैं जैसे मिट्टी अपने गमले की निकालती हूँ तो भुरभुरी मेरी मिट्टी रहती है, टाइट मिट्टी मेरी नहीं रहती है। तो उससे क्या होता है, और जैसे खुदाई करेंगे धीरे धीरे तो इसमें भी बहुत सारे केचुए गमलों के अंदर होते हैं। फिर से हम इसकी मिट्टी, जैसे कि ऊपर की मिट्टी है मैं निकालूंगी पहले, निकालने के बाद नीचे की मिट्टी में थोड़ी खुदाई करूँगी और उसके बाद में ये अपना जो है खाद इसके अंदर डालूँगी और ऊपर से उसे मिट्टी से ढक दूँगी। तो मैं इसी तरीके से यही मेरा प्रोसीजर है खाद डालने का। तो देखिए इस तरीके से पहले मुझे जो है इसमें हाँ नीचे तक देखिए गहराई तक जगह बना लूँगी इस तरीके से, और इसके अंदर मैं इस खाद को डाल दूँगी। मैं छः महीने में फ्रेंड्स एक बार खाद देती हूँ, फर, फर उसमें देती हूँ, मार्च अप्रैल में देती हूँ एक बार, और एक बार सितंबर अक्टूबर में। तो इस तरह से दो बार साल में हम मैं जो अपना एक खाद देती हूँ तो उसी से मेरे प्लांट बहुत अच्छे रहते हैं, बिल्कुल एकदम हरे भरे रहते हैं और बहुत अच्छी इनकी ग्रोथ होती है, फूल भी बहुत अच्छे आते हैं। तो इसके अलावा मैं क्या देती हूँ फ्रेंड्स वो भी मैं आपको बता दूँ। इसके अलावा जो हमारे किचन वेस्ट है उसको क्या करती हूँ फ्रेंड्स, जैसे कि केले हैं उनके छिलके होते हैं या प्याज है तो प्याज के छिलके होते हैं, तो मैं अधिकतर दोनों को ही इनको ज़्यादा देती हूँ। केले के क्या करती हूँ, छिलके छोटे छोटे ऐसे काट लेती हूँ और मिट्टी हटा कर उसको गमले में दबा देती हूँ। और जो प्याज के छिलके तो रोज़ाना ही निकलते हैं तो उनको भी मैं ऐसे ही गमले में डाल देती हूँ और पानी जब रोज़ दिया जाता है प्लांट में तो वो धीरे धीरे करके इसी में ही ख़त्म हो जाते हैं।
तो दो खाद ये हो गए फ्रेंड्स और तीसरा खाद है मेरा पत्तियों का खाद। तो पत्तियों का खाद भी मैं क्या करती हूँ, जब अपने गमलों के अंदर मैं मिट्टी भरती हूँ, प्लांट लगाती हूँ तो उसी टाइम में जो है सारे गमलों में नीचे पत्तियाँ भर देती हूँ। तो उसमें सूखी और गीली दोनों तरह की पत्तियाँ होती हैं, यानी कि ग्रीन वाली भी होती हैं और सूखी वाली भी होती हैं। तो फिर मेरे प्लांट को पत्ती वाला खाद भी मिल जाता है। तो इस तरीके से मेरे प्लांट को तीन तरह का खाद मिल जाता है फ्रेंड्स, किचन वेस्ट का भी मिलता है, वर्मी कंपोस्ट मिलता है और पत्तियों वाला खाद मिलता है। तो ये तीनों खाद हमारे जो है घर में ही मिल जाते हैं। बस वर्मी कंपोस्ट मैं मंगवाती हूँ बाहर से, नर्सरी से, और नर्सरी से भी वहाँ से मंगवाती हूँ फ्रेंड जहाँ पर ये बनता है और बनने के बाद दूसरी नर्सरियों में जाता है। तो हमारा खाद भी वहाँ से आता है और खाद भी बहुत ही अच्छा होता है। तो आप फूल देख सकते हैं गोरी चोरी पर छोटे से गमले में कितने सारे फूल आए हुए हैं। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स जो है मेरे प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और सारे के सारे प्लांट भी बहुत अच्छे रहते हैं। तो आप देख सकते हैं सभी प्लांट की मैंने कटिंग कर दी है और ये जो है सभी प्लांट में मैंने खाद दे दिया है जो सामने वाले हैं। और अब इनको जो है सभी को सामने दोबारा से एडजस्ट करूँगी फ्रेंड्स। तो इस तरीके से करूँगी कि एक एक प्लांट से दूसरे प्लांट को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो हमें प्लांट इस तरीके से रखने चाहिए क्योंकि नहीं तो प्लांट एक प्लांट बढ़ता रहेगा और दूसरा जो है प्लांट बढ़ेगा नहीं, वो परेशान रहेगा। तो इस तरीके से ध्यान रखना चाहिए हमें प्लांट को रखते समय कि जो है एक प्लांट से दूसरे प्लांट को कोई भी दिक्कत ना हो। तो देखिए फ्रेंड्स, अब आप देखेंगे सामने का एरिया मैंने किस तरीके से अपने सारे प्लांट और सारे गमले रख दिए हैं। तो देखिए सारे प्लांट को अलग अलग बिल्कुल एकदम अच्छे से हो गए हैं और अब इतना भरा हुआ नहीं हो रहा है जितना पहले भरा हुआ था। तो देखिए कटिंग भी ज़्यादा नहीं की है, देखिए थोड़ी थोड़ी कटिंग की है तो उसी से जो है बहुत अच्छा लुक आ गया है यहाँ का। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये काम छः महीने में तो ज़रूर मैं करती हूँ। वैसे तो रोज़ाना का जो है ये पत्तियाँ निकालनी, सूखी पत्तियाँ निकालनी और गुड़ाई का काम तो बीच बीच में मैं करती रहती हूँ। कभी दस गमलों में कर दी, कभी पंद्रह गमलों में कर दी, तो ये तो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और पानी का काम तो डेली का ही है, एक टाइम दे दो, अगर पानी मान लीजिए नमी है तो ना दो, दूसरे दिन दे दो। तो इस तरीके से इन चीज़ों का तो हमें बहुत ध्यान रखना पड़ता है बगीचे में। तो जो इसमें से देखिए फ्रेंड्स कटिंग निकली थी, वो कटिंग भी मैंने जो है इन्हीं गमलों में लगा दी, क्योंकि खाद अभी दिया है, गुड़ाई बहुत अच्छे से हुई है गमलों की। तो ये जो सभी कटिंग जो है मैंने तीन गमलों में यहीं पर लगा दी, तो इसी में ये जो कटिंग मेरी चल जाएँगी। तो मैं इसी तरीके से करती हूँ फ्रेंड्स, अलग पॉलीथीन में भी लगा देती हूँ और ऐसे भी लगा देती हूँ। और देखिए यहाँ पर ये फाउंटेन मेरा भी जो है इसका मोटर ख़राब हो गया है, तो मोटर मुझे दूसरा लाना है, तो इसलिए फ़िलहाल मैंने इसको इसी उसमें लगा करके छोड़ दिया है। जब इसे चलाऊंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी, क्योंकि ये तैयार तो ये हो गया है, बस इसमें मोटर लगना बाकी है। तो देखिए इधर की सफाई पूरी हो गई है, मैंने पूरा बाहर से बिल्कुल एकदम साफ़ करके इधर का एरिया तो कर दिया फ्रेंड्स क्लीन। तो ये काम हुआ मेरा, कई घंटे का काम था ये, यहाँ का एक एरिया का काम तो मेरा ख़त्म हो गया फ्रेंड्स। और अभी मेरे पास आपको पता ही है बहुत सारे गमले हैं, बहुत सारे गमलों की जो है मुझे अभी खाद सभी में ही देना है और कुछ पेड़ की रिपोर्टिंग भी करनी है, तो वो भी मैं करती रहूँगी अभी।
धीरे एक दिन में तो ये काम फ्रेंड्स ख़त्म नहीं होगा तो इस काम को करने के लिए कई दिन लग जाते हैं। तो ये देखिए कितने सुंदर फूल इसके ऊपर आए हैं। ये टेक्सास सेल, सेज का प्लांट है। तो इसके ऊपर बहुत सारे फूल आए हुए हैं। देखिए गुड़हल के ऊपर भी देख सकते हैं। ये गुड़हल जो है पूरा टाइम से फूल दे रहा है, बहुत ही अच्छे से फूल आ रहे हैं। वाइट गुड़हल पर भी खूब फूल आ रहे हैं और ये गोरी चोरी के प्लांट पर भी बहुत सारे फूल आ रहे हैं। और बल्कि अब की बार जो फ्रेंड्स है, ये कनेर का प्लांट है, पहले ये पुराना सा हो गया है तो इसके ऊपर अभी फूल कम आए इस बार। ए, मतलब पिछले साल बहुत ज़्यादा फूल आए थे, अब की बार कम आए हैं। तो ये देखिए, ये जो है सभी प्लांट पे मैंने खाद दे दिया है और इधर की जो है मेरा ये क्लीन हो गया है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, एक मेरे पास गुड़हल का प्लांट है तो इसकी भी मैं अब रिपोर्टिंग कर रही हूँ। ये देखिए काफ़ी बड़ा प्लांट हो गया है और ये मेरा सबसे पुराना प्लांट है, ये कई साल पुराना प्लांट है। तो जब कई साल पुराना प्लांट होता है तो मैं क्या करती थी, ऊपर से इसकी मिट्टी निकाल के इसको खाद दिया करती थी। लेकिन अब की बार मैं इसकी रिपोर्टिंग कर रही हूँ तो इसको मैंने निकाल लिया है गमले में से, पूरी जड़ें इसकी भरी हुई थी और देखिए जड़ों की मैंने कटिंग कर दी है। और कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स अब जो है इसे मैं दोबारा से रिपोर्ट कर दूँगी। तो इसके लिए मैंने मिट्टी तैयार कर ली है और ये इसका गमला। तो गमले में सबसे पहले तो नीचे आप टूटा हुआ कोई भी गमला ले लेंगे, कोई भी टुकड़ा, तो इस तरीके से रख लेंगे जिससे कि पानी हमारा निकलता रहे और हवा का जो है इसमें अच्छा वो रहे। देखिए ये पत्ते में इस तरीके से फ्रेंड्स डाल देती हूँ। तो ये देखिए पत्ती का खाद हमारे प्लांट के लिए हो गया तैयार। तो इसी तरीके से जब भी आप प्लांट लगाएँ, क्योंकि बड़े प्लांट हैं तो उनके सूखे पत्ते तो बहुत सारे हो ही जाते हैं और ग्रीन पत्ते भी होते हैं। तो दोनों पत्ते और खाद, ये जो इसके लिए मिट्टी मैंने पहले तैयार कर ली थी। तो मिट्टी में जो है थोड़ा सा मैं रेत मिला लेती हूँ, थोड़ी सी मिट्टी होती है, थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट होता है, थोड़ा सा कोकोपीट होता है, तो कितनी चार चीज़ें मिला करके मैं ये खाद, ये मिट्टी इसकी तैयार कर लेती हूँ। उससे क्या होता है, हवा का एरिएशन अच्छा रहता है और प्लांट की जो है ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। तो ये तो है मेरा मिट्टी बनाने का तरीका। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से मिट्टी इसमें, ये देखिए मिट्टी डालने के बाद मैंने थोड़ा सा खाद और डाल दिया है, क्योंकि बड़ा प्लांट है तो इसको खाद की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसको बीचों बीच रख दिया है और अब इसके ऊपर मैं मिट्टी भर दूँगी। तो अब ये जो है दो साल तक मुझे इसमें इसकी रिपोर्टिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बड़े अच्छे से चलेगा, इसकी ग्रोथ बहुत बढ़िया हो जाएगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने जो है इसको इस तरीके से मिट्टी भर के हम इसकी मिट्टी अच्छे से दबा देंगे। तो ये बहुत ही सही समय है। वैसे तो बरसात के मौसम में भी बहुत सारे पौधों की रिपोर्टिंग मैंने की थी, क्योंकि ये इतने सारे प्लांट है फ्रेंड्स, तो इनमें किसी न काम तो मेरा चलता ही रहता है, क्योंकि बगीचा मेरा बड़ा हो गया है धीरे धीरे करके। और केयर भी सभी प्लांट की रखती हूँ, तभी तो जो है प्लांट अच्छे रह, रहते हैं। खाली प्लांट लगाने का ही काम नहीं होता, इनकी केयर भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसके अंदर मिट्टी भर दी है और मिट्टी को दबा दिया है अच्छी तरीके से।
और इसको अब मैंने यहाँ पर रख दिया है फ्रेंड्स और इसमें डाल दिया है पानी। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से ये प्लांट है, कोई इसमें दिक्कत नहीं आई है। ये चार घंटे बाद का, लगाने के चार घंटे बाद की वीडियो मैं आपको दिखा रही हूँ। प्लांट जो मैंने लगाया था उससे चार घंटे बाद ये दिखाया इस टाइम मैंने आपको। और ये देखिए गुड़हल के जो उसी प्लांट से मैंने कटिंग करके प्लांट अपने ये तैयार किए थे फ्रेंड्स। तो ये बहुत बड़े बड़े प्लांट हो गए थे मेरे और गमले हैं छोटे छोटे। तो मैंने इनकी सभी की ऊपर से कटिंग कर दी है और इनमें सभी में मैंने खाद दे दिया है। तो आप देख सकते हैं इस वाले की मैंने कटिंग नहीं की है, ये प्लांट काफ़ी बड़ा हो रहा है और इसमें बहुत सारे फूल आ रहे हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स मैंने जो अपराजिता की बेल और ये मधुमालती की बेल मैंने आपको दिखाई थी, एक छोटे गमले में थी, तो इसको भी मैंने बड़ा गमला दे दिया है। देखिए ये मैंने कनस्तर है प्लास्टिक का, इसमें इसको लगा दिया है और देखिए कितने अच्छे से, बिल्कुल कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आई, क्योंकि इसकी मिट्टी और जड़ मैंने नहीं छेड़ी थी, बिल्कुल बढ़िया तरीके से इसको रखा था। और आप देख सकते हैं यहाँ पर भी मैंने इन सभी गमलों में खाद दे दिया है। तो देखिए सारे के सारे गमलों की गुड़ाई कर दी है और खाद दे दिया है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स जो है हम मेरे बहुत सारे काम होते हैं। ये भी देखिए मैंने यहाँ के भी कुछ दो तीन जो प्लांट थे इनकी रिपोर्टिंग की है। और ये जो दो प्लांट हैंगे जो इनको भी मैंने पाँच पाँच लीटर के जो कनस्तर होते हैं उसमें मैंने इनको लगा दिया है। ये छोटे से दस इंच, छोटे से जो है चार पाँच इंची के उसमें पॉट में थे, तो अब देखिए कितने बड़े हो रहे थे तो मैंने इनको निकाल लिया है। तो इस तरीके से मेरा बहुत सारा काम था जो मैंने ख़त्म किया है आज, और वो सब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। और इधर के एरिया में जब मैंने खाद दिया था फ्रेंड्स, इसमें भी देखिए मैंने सब में पानी दे दिया है। तो आ, सारे प्लांट आप पंद्रह दिन के बाद देखना कितने अच्छी इनकी और ग्रोथ हो जाएगी और बहुत ही अच्छी ये फूलों से भर जाएंगे। तो ये बहुत ज़रूरी, देखिए आज देखिए सुबह ही कितना सुंदर सा फूल आ रहे हैं, दो फूल एक पीछे की तरफ है गुड़हल का वाइट कलर का, और इस पर इसके ऊपर भी देख सकते हैं आप। तो ये केयर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं इन प्लांट की। ये नहीं कि आप नर्सरी से प्लांट लाते रहें लाते रहें और रखते रहें, उनको जो है उनकी केयर भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी एक गुड़हल का मैंने प्लांट लिया था अभी कुछ दिन पहले, बहुत छोटा सा था ये प्लांट। और देखिए इसके ऊपर कितने खूबसूरत फूल आए हैं। इसके ऊपर चार कलियाँ आई थी और चार में तीसरा फूल ये इस टाइम खिला है और पत्ते भी इसके बहुत बड़े बड़े हैं फ्रेंड्स। और इसको मैंने बिल्कुल छोटा सा लिया था। और देखिए गोरी चोरी का प्लांट भी कितने सुंदर से फूल इसके ऊपर खिल गए हैं। तो खाद भी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और इस तरीके से मैं अपने प्लांट को खाद देती हूँ। और जो है ये देखिए सारे के सारे प्लांट आपको दिख दिख रहे हैं कितने स्वस्थ हैं और कितने अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक लाइक करें और और फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स फिर मिलूँगी आपसे किसी नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। देखते रहिए आप मेरा चैनल और आ, कमेंट करके ज़रूर बताइए फ्रेंड्स तो मेरा किया हुआ काम आपको पसंद आया कि नहीं। ये देखिए इतने अच्छे अच्छे से फूल खिले हुए हैं garden में, देख करके बहुत ही दिल खुश हो जाता है। तो लीजिए फूलों का मज़ा। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली वीडियो में। Okay bye.